Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS। और आज CSAT के क्लास के अंदर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली logical alphabets. यस, अगर लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट हम देखें तो उसके अंदर logical alphabets काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। अगर आप logical alphabets की प्रॉपर आपको नॉलेज है, इन दैट केस अगर आपके पास में क्वेश्चन आ जाता है कोडिंग डिकोडिंग पे तो भी आप कर लोगे, अल्फाबेट पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है तो भी आप कर लोगे, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज आ जाती है तो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। इसके अलावा अलग-अलग टॉपिक्स में मीन्स जहाँ पे भी आपको अंदर अल्फाबेट्स आ रहे हैं आपके क्वेश्चन के अंदर, वहाँ पे ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने फ्रेंड्स के साथ में सभी शेयर कर देंगे, ठीक है। तो आज हम पहले तो ये सीखेंगे कि हाँ जी अल्फाबेट्स सभी को पता है कि हाँ जी इंग्लिश के अंदर टोटल नंबर ऑफ अल्फाबेट्स कितने हैं, 26 अल्फाबेट्स हैं। सभी को पता है कितने होते हैं, 26 अल्फाबेट्स होते हैं, ओके। अब हमने ये पता होना चाहिए कि हर एक अल्फाबेट की पोजीशन वैल्यू क्या है, पोजीशन वैल्यू क्या है। अगर हम देखें यहाँ, हाँ जी, अगर मैं कहती हूँ कि मेरे पास में 26 स्टूडेंट्स हैं और एक रो के अंदर खड़े हुए हैं, एक रो के अंदर 26 स्टूडेंट्स खड़े हुए हैं, तो वो अगर यहाँ से अगर मैं देखूं कि भाई ऐसे खड़े हैं, तो ए कौन सी पोजीशन पे है, फर्स्ट पोजीशन पे है, and B is at second position, this is at third position and चलते जाएंगे तो ये हमारे पास में आ गया, yes this is 25 26। Clear, point is clear. अब इसी तरह से अगर मैं कहती हूँ कि हाँ जी सभी इस तरह फेस करके खड़े हुए हैं, ठीक है, अब उसके बाद में कैसे फेस करके खड़े हुए थे इधर, अब मैं कहती हूँ कि हाँ जी इस रो को यहाँ पे की बजाय इसको इधर फेस करके खड़ा करा देते, मींस अगर मैं इधर फेस करके खड़ी हूँ, मैं कह रही पूरी की पूरी रो आपकी मूव होगी इधर आ गई। उस केस में क्या होगा, अब जो बंदा लास्ट में था जेड वो कहाँ पे आ जाएगा, फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगा। यस, जो लास्ट में था वो किस में चला जाएगा, फर्स्ट पोजीशन पे, और ये आ जाएगा सेकंड पोजीशन पे, और इसी तरह से अगर हम देखें तो ये चला जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ पे, ये चला जाएगा ट्वेंटी सिक्स्थ पे। मीन सभी की पोजीशन क्या होगी, अपोजिट होगी, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि अगर हम, अगर हम स्टार्टिंग पोजीशन एक लेटर की लें, ठीक है, और उसी की एंडिंग पोजीशन लें, तो दोनों का टोटल कितना बन रहा है आपके पास में, 27 बनता है। देखो ये स्टार्टिंग से फर्स्ट पोजीशन पे, ठीक है, अगर हम फॉरवर्ड काउंटिंग करें तो फर्स्ट पोजीशन पे, अगर हम बैकवर्ड काउंटिंग करें तो ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पे, तो कितना बन रहा है 27, ठीक है। इसी तरह से हर एक लेटर, कोई भी लेटर है, फॉर एग्जांपल ये लगा लो आप, this is 27, this is 27, okay, here this is 27, means what कि हर एक लेटर की फॉरवर्ड पोजीशन और बैकवर्ड पोजीशन को अगर मैं ऐड कर दूं तो मेरे पास में कितना आएगा, 27, ठीक है। ध्यान रहेगा जस्ट एक एक्स्ट्रा है, टोटल 26 लेटर्स है, 27 टोटल करने पे आएगा, ठीक है। अब बात आती है कि अगर मुझे किसी भी लेटर की फॉरवर्ड पोजीशन पता है तो मैं बैकवर्ड पोजीशन उसकी फाइंड आउट कर सकती हूँ। कैसे करेंगे, 27 से माइनस कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूँ कि भाई जो के है ठीक है, इसकी फॉरवर्ड बैकवर्ड पोजीशन बताओ। अगर मुझे फॉरवर्ड याद है तो मैं बैकवर्ड कैलकुलेट कर सकती हूँ, अगर मुझे बैकवर्ड याद है तो मैं फॉरवर्ड कैलकुलेट कर सकती हूँ, ठीक है। इसकी पोजीशन होती है, फॉरवर्ड पोजीशन होती है इसकी बेटा 11, ठीक है। तो इसकी बैकवर्ड पोजीशन क्या होगी, कितना हो जाएगा, 27 से इसको हम माइनस कर देंगे, 27 से माइनस करेंगे कितना आ गया, 60। हाँ जी क्लियर, कोई इसके अंदर किसी को कोई भी माइनर सा डाउट हो, आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। अब एक दूसरी बात, हाँ जी पोजीशन कि के कौन सी पोजीशन पे, जे कौन सी पोजीशन पे, पी कौन सी पोजीशन पे, सभी की पोजीशन आपको पता होनी चाहिए। अब इसको अभी डिस्कस करते कैसे याद करेंगे, ठीक है। याद करना तो जरूरी है, अब जब याद हो चाहे नहीं हो थोड़ा सा टाइम लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हम डिस्कस करते कैसे याद करेंगे। अब देखो, अब सबसे पहले आई होप जिन जिन स्टूडेंट्स ने पहले थोड़ा सा भी किया हुआ है तो ई ज्योति सभी ने सुना होगा, ठीक है। इनकी पोजीशन ध्यान रख लो, E Jyoti that means E is at fifth position, J is at tenth position, fifteenth position, twenty fifth position and this is at twenty fifth position, twenty and twenty fifth. सीधा याद रखोगे, 5, 10, 15, 20 एंड 25। अब ये देखो आपके पांच लेटर्स हो गए, पांच लेटर्स हो गए हमारे, कौन कौन से, S, E, J, O, T, Y, ठीक है। वैसे इसी तरह से ए बी सी डी तो वैसे भी सभी को याद होता है, ए बी सी डी स्टार्टिंग के है चार अक्षर, तो ये भी हमें पता है क्या, A B C and D, starting के चार लेटर और लास्ट के तो याद होते ही हमें, वाई जेड, तो वाई जेड भी जेड है हमारे पास में ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पे। तो ये सारे के सारे लेटर्स आई होप सभी को पता है इतना तो, ठीक है। अब इसके बाद में बाकी के याद करते हैं, याद करवा रही हूँ मैं आप लोगों को, ध्यान से समझेंगे। अब बात आ जाती है एफ की, ठीक है। तो एफ किस पोजीशन पे, ई ज्योति, ई फिफ्थ पे है तो एफ किस पे आएगा, सिक्स पे आ गया बेटा, ठीक है। तो यहाँ तक बिल्कुल किसी को कोई भी डाउट हो मेरे को ये बताओ, बिल्कुल क्लियर। अब देखो जी जब हम लिखते हैं तो जी को कैसे लिखते हो आप, ऐसे लिखते हो। हर एक लेटर अपने अंदर अपना नंबर छुपाए बैठा है, ठीक है। देखो कैसे, हाँ जी, यहां से आपको ये कुछ दिखाई दिया, ध्यान से देखेंगे इसके अंदर सेवन छुप के बैठा है। कौन बैठा है, सेवन। दैट मीन्स कि G is at seventh position. G कौन सी पोजीशन पे है, सेवंथ पोजीशन। याद रहेगा सभी को। अब एक ऐसा ही एक और भी लेटर है जिसके अंदर सेवन छिपके बैठा है, कौन सा है वो, वो है हमारे पास में क्यू, ठीक है। क्यू के अंदर भी सेवन है, सेवन है ना यहाँ पे। अब सेवन तो यहाँ पे आ चुका, अब दोबारा से तो सेवन आएगा नहीं, पर सेवनटीन तो आता है। तो क्यू कौन सी पोजीशन पे आता है, देखो सेवनटीन्थ पोजीशन पे। क्यू कौन सी पोजीशन पे है, सेवनटीन्थ पोजीशन पे। आई होप क्लियर है, कोई डाउट इसके अंदर, ओके। अब देखो उसके बाद में बात करते हैं हम एच की।
हाँ जी, डिजिटल देखिए आपने watch, digital watch I hope सभी ने देखा। तो अगर मैं इसके अंदर थोड़ा सा ऐसे कर दूं तो क्या निकल के आ गया मेरे पास, एट निकल के आ गया। तो यहाँ पे एच कौन सी पोजीशन पे हमारे पास में, एट्थ पोजीशन पे है। मीन्स व्हाट, क्या कर रही हूँ मैं यहाँ पे, हाँ जी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि जो लेटर है आपने उस लेटर की इमेज अपने माइंड में रखनी है। याद करने का तरीका बता रही हूँ मैं आपको कि उसकी इमेज हमने अपने माइंड में रखनी है और उसके साथ में कुछ थोड़ा सा कम कर दो, कुछ थोड़ा सा ऐड कर दो, मतलब कि उसकी एक पिक्चर बना लो नंबर की फॉर्म में। मीन्स लेटर को नंबर की फॉर्म में थोड़ा सा देखेंगे तो उसके अंदर हमें वो पर्टिकुलर नंबर इमेजिन के आएगा, ठीक है। तो अब देखो जैसे हमारे पास है नाइन, आई, ठीक है, आई नाइन, ठीक है। आई वैसे भी कोई भी चीज होती है तो मैं कहती हूँ हाँ जी आपको पता है, कहेंगे हाँ जी yes I know I know I know, ninth position पे आई तो वैसे भी याद रहता है, I know I know, मुझे पता है मुझे पता है, I know, ठीक है, I know I know, क्या हो जाएगा आपके पास में नाइन्थ पोजीशन पे। वैसे भी आई के अंदर अगर मैं थोड़ा सा ऐसे कर दूं तो क्या बन के आ गया मेरे पास में, नाइन बन के आ गया। Okay, now come on K. अब के है, अब के को हम लिखते हैं ऐसे, कई लोग जल्दी जल्दी में ऐसे लिख देते हैं ना, अगर थोड़ा सा और इसको मैं ऐसे करूं तो क्या निकल के आ रहा है, इलेवन। के से क्या निकल के आ रहा है हमारे पास में, इलेवन। मीन्स इसको जोड़ने की बजाय थोड़ा सा अगर हम इसको थोड़ा सा इधर कर दे तो क्या आ गया हमारे पास में, इलेवन आ गया। मीन्स मैं क्या कह रही हूँ, अब ऐसा नहीं है कि आप कहोगे कि हाँ जी मैम आप तो कुछ भी कहीं पे भी लगाए जा रहे हो, ठीक है। देखो इमेजिन थोड़ा सा करने करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगर कुछ भी याद करना है तो उसको किसी दूसरे ऐसी चीज के साथ जोड़ दो जिसको आप याद रख सकते हो, तो वो आपको याद हो जाएगी, ठीक है ना। तो इसी तरह से ये हो गया हमारे पास इलेवन। अब अगर हम बात करते हैं एल की, तो इसको अगर मैं ऐसे कर दूं, अब क्या बन गया ये, यस टू ट्वेल्व। ओके, एम कैसा दिखता है, एम कहीं ना कहीं अगर मान लो मैं ऐसे इसके ऐसे देखने के बजाय इसको थोड़ा ऐसे देखूं तो क्या दिखाई दे रहा है, एम के अंदर मुझे दिखाई दे रहा है थ्री। क्या दिखाई दे रहा है हमें, थ्री दिखाई दे रहा है, ठीक है। और थ्री पे तो सी आता है, दूसरा थ्री कहाँ पे आता है हमारे एबीसी के अंदर, थर्टीन पे। और एम कौन सी पोजीशन पे बेटा, थर्टीन पोजीशन पे, ठीक है। एम कौन सी पोजीशन पे, थर्टीन पोजीशन पे। अब ऐसा ही एक और लेटर है जिसके अंदर से थ्री निकल के आता है, कौन सा, डब्ल्यू, ठीक। अब ये भी थ्री दिखाई दे रहा है इसके अंदर भी, तो ये कौन सी पोजीशन पे होता है, ट्वेंटी थ्री पोजीशन पे होता है। देखो क्लियर, हाँ जी डन। अब देखो, अब बात करते हैं हम नेक्स्ट लेटर की। यस, ये क्या है हमारे पास में, एन। एन लोग ऐसे ही लिखते हैं ना, एन, ठीक है, एन।
एक्स एन एक्स, क्या कौन सा लेटर छुपा, इस लेटर के अंदर क्या छुपा हुआ है? यस, इसके अंदर छुपा हुआ है हमारे पास फोर, और इसमें भी फोर छुपा हुआ है, ठीक है। अब फोर दो का अंदर तो आ नहीं सकता, वैसे भी फोर्थ पे तो डी आ गया। दैट मीन्स व्हाट कि आपके पास में एन जो है वो हो गया फोर्टीन्थ पे, फोर्टीन, और ये जो एक्स है वो किस पे हो गया? ट्वेंटी फोर पे। किस पे हो गया बेटा? ट्वेंटी फोर पे। क्लियर? हाँ जी। नेक्स्ट अगर हम देखें, यस, अगर मैं बात करती हूँ बेटा पी की, हाँ जी, अगर हम बात करते हैं पी की, तो पी देखिए, पी को अगर मैं यहाँ से ऐसे अपोजिट कर देती हूँ तो मेरे पास में क्या निकल के आता है? सिक्स निकल के आता है। देखो अगर हम इसकी देखते है ना, ऊपर से ऐसे नीचे गिरा दिया मैंने इसको, तो क्या निकल के आ रहा है? सिक्स, ठीक है। और ये होता है हमारा सिक्सटींथ पोजीशन पे। कौन सी पोजीशन पे? सिक्सटींथ पोजीशन पे। ओके, आर, हाँ जी, आर, आर अगर मैं देखूं तो मैंने अभी क्या कहा कि देखो लेटर के अंदर कुछ ऐड कर लो, कुछ हटा दो, तो क्या हो जाएगा, उसके अंदर एक कोई ना कोई पर्टिकुलर नंबर आपको दिखाई देगा। तो अगर मैं इस आर को थोड़ा सा ऐसे कर दूं तो क्या निकल के आ रहा है? एट दिखाई दे रहा है मुझे। क्या दिखाई दे रहा है? एट, ठीक है। तो आर कौन सी पोजीशन पे? एट, यहाँ पे एट है तो कितना हो गया? एटीन्थ। कौन सी पोजीशन है उसकी? एटीन्थ पोजीशन है। इसी तरह से अगर मैं बात करूं एस की, ठीक है, तो अगर मैं इसको ऐसे लगा देती हूँ तो क्या बन गया आपके पास? नाइन। हाँ जी, देखो नाइन बन रहा है ना, लोग ऐसे नाइन बनाते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो क्या आ गया आपके पास में? एट नाइनटीन्थ पोजीशन। तो एस कौन सी पोजीशन पे हमारे पास में? नाइनटीन्थ पोजीशन पे। यूवी को याद कर लेंगे हम, इक्कीस वाई, इक्कीस बाईस। युवा कब होता है बंदा? इक्कीस बाईस साल की उम्र में पूरा युवा हो जाता है ना, तो ये हो गया इक्कीस बाईस। तो ट्वेंटी सिक्स के ट्वेंटी सिक्स लेटर याद हो जाएंगे। हाँ जी, सभी की पोजीशन याद हो जाएगी सभी को। यस, फॉरवर्ड से पोजीशन मुझे पता चल गई। इसी तरह से अगर मैं इसकी बैकवर्ड पोजीशन की बात करूँ तो दो तरीके, ठीक है, दो तरीके हैं। या तो आप याद कर लो, ठीक है, बैक से याद कर लो, यहाँ पे आप देख रहे हो ये फर्स्ट पे, सेकंड पे, थर्ड पे, इसी तरह से। दूसरा क्या है कि ट्वेंटी सेवन से माइनस कर दो, वो ज्यादा इजी है। ओके, एक तरफ से मैंने याद कर लिया, दूसरी साइड से मैंने उसको माइनस कर दिया, ठीक है। और वैसे भी देखो जो क्वेश्चन है ना बेटा, ऐसे भी आ जाते हैं हमारे पास में, यस, कि किसी क्वेश्चन में जैसे कि आपका बी है, बी के अपोजिट हमें पता है क्या है, वाई आता है, तो वहां पे आपके कोडिंग डिकोडिंग के अंदर अपोजिट लेटर्स आ जाते हैं, ठीक है। इसी तरह से आ, जो आपके पास में एनालॉगी पे बेस्ड भी, जो अल्फाबेट एनालॉगी उसमें भी आ जाता है, मीन्स कि अपोजिट लेटर्स, ठीक है, आपके पास में आ जाते हैं एग्जाम के अंदर, तो हमें हर एक लेटर का अपोजिट लेटर पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसको भी हमने याद करना है, चलो करते हैं। हाँ जी, बच्चों क्या कहते हैं, ए टू जेड याद कर लो, A to Z mean starting end, ये तो याद रहेगा ही रहेगा, क्या है, ए टू जेड, ठीक है। अब और जो बाकी के हैं उनको भी आपने लिंक करना है, लिंक करना है। कुछ वर्ड्स मैं बता रही हूँ आप लोगों को, ठीक है, कुछ ऐसे भी वर्ड्स होंगे जो आप फ्रिक्वेंटली यूज करते होगे, तो अगर आपको वो अच्छे लगते हैं तो आप वो यूज कर सकते हो। I am just giving you the method, okay, कि हाँ जी याद कैसे करना है। अब देखो जैसे ये हो गया ए टू जेड याद रहेगा, ए जेड ये तो याद रहना ही है, ठीक है। B O Y boy, boy, boy से क्या याद रहेगा, बी वाई, बी का अपोजिट क्या जाएगा, वाई, बी का अपोजिट वाई, ठीक है। सी एक्स क्रैक्स, क्रैक्स खाते हैं ना बच्चे, क्रैक खाते हैं, है ना, ये हो गए क्रैक्स, ठीक है। Yes, D W don't worry, be happy, don't worry, खुश रहो, खुश रहो, डोंट वरी, ठीक है ना, चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये वर्ड्स हम ऐसे वर्ड्स हैं जो हम बार बार रिपीट करते हैं और हमारे माइंड में आ जाते हैं इजीली। तो डोंट वरी, तो डी का अपोजिट क्या हो गया, W, don't worry. Eve, eve याद रहेगा ये तो, ईव, इवनिंग, ईव, ठीक है। यस, एफ यू, फ्यू से भी याद कर सकते हो, पर फ्यू से आपके माइंड में डब्ल्यू क्लिक करेगा, ठीक है ना, तो आप इसको फॉलो अप कर सकते हो, फॉलो अप, ठीक है, फॉलो अप, फॉलो अप, ठीक है। Yes, GT road, GT road बार बार यूज होता है ना अपने घर में, हाँ जी कौन से रोड से जाना है, जीटी रोड से चले जाओ, ठीक है। जीटी रोड, जैट मीन्स जी के अपोजिट क्या आएगा, टी, जी के अपोजिट क्या आएगा, टी, ठीक है ना। ये देखो, यस, जी के अपोजिट आएगा टी, मीन्स कि अगर मैं जी को यहां से देखती हूँ उस पर्टिकुलर पोजीशन पे क्या आ जाएगा आपके पास में, टी आ जाएगा। क्लियर? हाँ जी, आई, आई के अपोजिट होता है बेटा आर, आई के अपोजिट क्या जाएगा, आर। इंडियन रेलवे, आई के अपोजिट क्या जाएगा, आर। कैसे याद करोगे, इंडियन रेलवे याद हो जाएगा। यस, जे क्यू, जंगल क्वीन, जंगल क्वीन याद हो जाएगा। यस, के पी, कानपुर। जरूरी नहीं है आपने यही याद करने हैं वर्ड्स, ठीक है ना, आप जो वर्ड्स फ्रिक्वेंटली यूज करते हो और वो यहाँ से मैच हो रहे हैं तो आप उससे याद कर लो। मेन हमारा मोटिव क्या है कि हमें याद होना चाहिए बस, ठीक है। हाँ जी, एल ओ लव से भी बन जाता है, और आप ये कह सकते हो लॉ एंड ऑर्डर, क्या आ जाएगा, law and order. Yes, law की टर्म में आ जाएगा ये हमारे पास में एम एन, ये तो बेटा इकट्ठा ही एम एन, एम एन तो दोनों वैसे भी इकट्ठे ही आते हैं एबीसी के अंदर, तो ध्यान रहेगा क्या है, yes, A B C D E F G H I J K, हाँ स्पेस कम रह गया, थोड़ा ऊपर से लिखना शुरू करते हैं इसको। Yes, A B C, 26 letters होते हैं ना, 13 एक रो में लिख लो, 13 एक में लिख लो। A B C D E F G H I J K L M, ठीक है, 13 हो गए, 13 से अपोजिट चलो आप, N O P Q R S T U V W X Y and Z. Repeat करते हैं, A to Z, boy, cracks, don't worry, eve, follow up, GT road, high school, Indian railway, jungle queen, Kanpur, law and order, M N. Done, याद रहेगा सभी को? तो अभी करते हैं इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस। अब कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं हम कि हाँ जी क्वेश्चंस कैसे आते हैं। याद हो गया तो साथ साथ मेरे आप लोग करोगे, ठीक है। हाँ जी देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, यस क्या है question, which is the fifth letter from the left of tenth letter from the left in English alphabet. अब हमें पता होना चाहिए इंग्लिश अल्फाबेट में कितने लेटर, 26 लेटर अभी की हमने। अब उसने क्या कहा हमें, which is the fifth letter from left of tenth letter. अब पहले मैं 10 लेटर लिखूंगी पूरे, एक तो तरीका ये है, हाँ जी tenth letter A B C D E F G H I J, tenth letter, उसकी लेफ्ट में फिफ्थ, लेफ्ट के अंदर फिफ्थ, 1 2 3 4 5, आंसर आ गया ई। क्या आ गया आंसर, ई। पर ये देखो कि ऐसे करने की जरूरत है, ये तो चलो सिंपल था, लिख भी लिया आपने, बट देखो जरूरत है, डायरेक्टली नहीं कर सकते, कैसे करेंगे? जब भी हमारे पास में लेफ्ट और लेफ्ट आ रहा है, हमें पता है कि लेफ्ट में ऐसे जाऊंगी, ठीक है, और उससे यहां से जब मुझे लेफ्ट जाना है तो फिर मैं ऐसे आऊंगी, that means क्या हो गया, लेफ्ट में से लेफ्ट को माइनस करेंगे तो हमारे पास में एग्जैक्ट पोजीशन आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यस यहाँ से चेक करो, लास्ट से टेंथ और फिर उससे फिफ्थ, टेंथ से 5 गया फिफ्थ, फिफ्थ फ्रॉम लेफ्ट, क्या करेंगे, fifth from left, fifth from left, हमें पता है कि हाँ जी फिफ्थ पोजीशन क्या होती है, फिफ्थ पोजीशन पे क्या आता है, ई आता है, दैट मीन्स कि आंसर क्या आ गया, ई। क्लियर। नेक्स्ट देखो दूसरा पॉइंट भी बताती हूँ, अगर बेटा लेफ्ट और राइट आ रहा है तो ऐड कर देंगे पोजीशन को फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है, राइट और लेफ्ट दोनों आ रहे हैं तो भी ऐड कर देंगे पोजीशन को फाइंड आउट करने के लिए। अगर राइट राइट आ रहा है तो उस केस के अंदर क्या करेंगे, अगेन माइनस कर देंगे उसकी पोजीशन फाइंड आउट करने के लिए।
क्लियर? बिल्कुल। चलो तो फिर नेक्स्ट बताओ जल्दी से। हाँ जी, खुद से एक बार आंसर आना चाहिए, देखते ही क्या, which will be the eighth letter, eighth letter at the right of, at the right of from twelfth letter from left, twelfth from left, ठीक है, और एट्थ फ्रॉम राइट। हाँ जी, आप देखो लेफ्ट राइट क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, ऐड करेंगे कितना हो गया, eight plus twelve, that means कि ट्वेंटियथ आ गया, ठीक है। यस, अब ट्वेंटियथ है तो ट्वेंटियथ लास्ट में क्या है, लेफ्ट, ट्वेंटियथ फ्रॉम लेफ्ट। हाँ जी, ट्वेंटियथ पोजीशन पे क्या आता है, हमें पता है T is at twentieth position, T twenty, T twenty याद है सभी को, अभी बताया मैंने आपको, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आंसर, टी आ जाएगा। क्लियर? ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखेंगे which will be the letter in English alphabet which is sixth at right from twenty second from right. हाँ जी, सिक्स्थ एट राइट फ्रॉम क्या कह रहा है, twenty second from right, right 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 right, twenty six के अंदर से अगर मैं सिक्स को माइनस कर देती हूँ तो क्या आ गया मेरे पास, यस, क्या आ गया मेरे पास, सिक्सटीन आ गया, और सिक्सटीन फ्रॉम राइट। अब सिक्सटीन फ्रॉम राइट, अब बताओ क्या आएगा, अगर मैं सिक्सटीन फ्रॉम राइट देखती हूँ तो मेरे पास में क्या आता है, हाँ जी बताओ। तो देखो अगर राइट से सिक्सटीन है that means कि लेफ्ट से क्या हो जाएगा, लेफ्ट से क्या हो जाएगा, इलेवन, ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्सटीन इलेवेंथ, और इलेवेंथ पोजीशन पे क्या आता है, के आता है, that means कि आंसर क्या आ गया आपके पास में, के आ गया। दोबारा से रिपीट करो, देखो क्या कहा है आपको, twenty second from right, right right, क्या करेंगे, हाँ, ये हो गया ट्वेंटी सिक्स नहीं है बेटा, ट्वेंटी सेकेंड है, ट्वेंटी सेकेंड में से ये हो गया हमारे पास में, yes, sixteenth from right, sixteenth from right, that means what, eleventh from left. Total कितना होता है, ट्वेंटी सेवन, स्टार्टिंग में ही हमने डिस्कस किया, that means कि इलेवेंथ पोजीशन, इलेवेंथ पोजीशन पे क्या आता है, अभी मैंने आपको बताया था, इलेवन बनाओ, हाँ जी क्या आ गया, के, that means कि आंसर will be के। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है if second half of the English alphabet is written reverse order. अब हमें अल्फाबेट देखो, जब हम स्कूल जाना शुरू करते हैं ना तब से अल्फाबेट पढ़ाना शुरू करते हैं हमें, वो हमारे दिमाग में अब तक छप जाने चाहिए, बिल्कुल प्रिंट हो जाना चाहिए। तो देखो ध्यान रखो, यहाँ पे क्या कह रहा है, if the second half of the English alphabet are written in reverse order, that means कि ए से लेके एम तक एक हाफ हो गया, ठीक है, सेकेंड हाफ को रिवर्स कर दिया, that means कि एन टू जेड।
क्लियर? यही कहा है उसने। Then which letter will be thirteenth at the right from eighth from left? Yes, क्या कह रहा है? Thirteen at the right from eighth from left. हाँ जी, एट्थ फ्रॉम लेफ्ट, और फिर क्या उसके राइट में जाना है, लेफ्ट में चलेगी राइट में चलेगी। टोटल कितना हो गया आपके पास में, दोनों को ऐड कर देंगे, दैट मीन्स व्हाट, कितना हो गया आपके पास, थर्टीन प्लस एट। हाँ जी, ये पोजीशन आ गई आपकी फ्रॉम लेफ्ट, यही क्या है। अब फर्स्ट थर्टीन जो है ये तो एज इट इज ही लिखे हुए हैं, थर्ड जो फर्स्ट थर्टीन है वो तो एज इट इज ही लिखे हुए हैं, बाकी के क्या कर दिए, रिवर्स कर दिए, रिवर्स कर दिए। दैट मीन्स व्हाट कि इधर से अगर मैं एट्थ देखूं तो वो मेरा इधर से एट्थ पड़ेगा, इधर से हमारे पास में क्या पड़ा, एट्थ पड़ा। क्लियर? तो यहां से अगर हम एट्थ देखें तो यहाँ से बैक जाओ आप, कितना जाएगा आपके पास में, यस क्या आ जाएगा आपके पास, yes position will be sixteen, sixteenth position आ गई, और सिक्सटीन्थ पोजीशन पे क्या आता है आपके पास, सॉरी नाइनटीन्थ पोजीशन आ गई, और नाइनटीन्थ पोजीशन पे हमारे पास में क्या आता है, यस नाइनटीन्थ पोजीशन पे क्या आता है, एस आता है। तो आंसर क्या आ गया आपके पास में, एस आ जाएगा। हाँ जी बताओ, कोई भी डाउट हो इसके अंदर? हाँ जी बताओ डाउट बेटा, बिल्कुल क्लियर है? यस, कोई भी इसके अंदर माइनर सा डाउट आ रहा हो, क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें, रिपीट करें, जल्दी से बताओ, क्लियर है? रिपीट कर देते। देखो यहाँ पे देखो बेटा, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, अगर इसको लिखना चाहो तो आप लिख लो, पर वही बात है कि लिखना ही है तो फिर इतना करने की क्या जरूरत थी। सिंपल कंसेप्ट को समझो आप कि अगर मान लो मैं इधर जा रही हूँ तो थर्टीन लेटर तो ये सीधे सीधे हो ही गए, इसके बारे में तो कुछ सोचना ही नहीं है, ठीक है। और अगर हम इधर से देखें, ठीक है ना, तो इधर से देखें तो हमारे पास में कौन सी पोजीशन आ रही है, एट्थ। दैट मीन्स कि बैक से एट्थ पोजीशन हम चेक कर रहे हैं। बैक से अगर हम एट्थ पोजीशन देखें तो वो फॉरवर्ड से कौन सी पोजीशन बनेगी, ट्वेंटी सेवन माइनस एट, ठीक है, twenty seven minus eight, that means कौन सा हो गया नाइनटीन, और नाइनटीन्थ पोजीशन पे हमारे पास में क्या आता होता है, यस नाइनटीन पे क्या होता है, एस होता है। तो अपने पास में आंसर क्या आ गया, एस आ गया। क्लियर? इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, एन, एन के बाद लिख लो आप, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, N O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है। और इसके बाद एट ले लो तो ये हो गया one two three four five six seven eight. But ये तो फिर टाइम वेस्ट करने वाली बात होगी ना, जब हमने फिर हमारे जो, जो मेथड है उसका क्या फायदा हुआ।
पर एक बात है, अगर आपके पास एग्जाम में टाइम है और आपसे नहीं हो पा रहा है इस तरह से पोजीशन से, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the first and second half of English alphabet are written in reverse order. अब कह रहा है कि जो फर्स्ट हाफ है और सेकंड हाफ है दोनों को रिवर्स कर दिया। First half means A to Z, A to M, तो ए टू एम को कर दिया इन्होंने एम से ए, ठीक है। Then second half, second half N to Z, तो इसको क्या कर दिया जेड टू एन, यही कहा गया आपसे। उसके बाद करें which letter will be seventh at the right of twenty third from right. Right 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 मतलब क्या करेंगे, माइनस करेंगे। दैट मीन्स क्या हो गया, सिक्सटींथ फ्रॉम राइट, ठीक है। सिक्सटींथ फ्रॉम राइट मीन्स कि तेरह लेटर ये तो चले गए, तेरह तो सीधे के सीधे चले गए। अब इधर से क्या बच गए, कितने लेटर बच गए, तीन लेटर, तीन लेटर बच गए। तो तीन पे के थर्ड पोजीशन पे क्या आता है, A B and C. Third position पे क्या आता है, सी आता है। So answer will be C. Okay, अब जरूरी नहीं कि सिर्फ सीरीज सीरीज वाले क्वेश्चन आते हैं, अल्फाबेट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और भी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। हाँ जी, देखिए एक क्वेश्चन और है, सीरीज पे ही करते हैं चलो। उसके बाद मैं, अ, आपको, अ, जो अल्फाबेट पे क्वेश्चन है वो भी अभी डिस्कस करने हैं हमने, कोडिंग डिकोडिंग पे बेस्ड क्वेश्चन भी मैं डिस्कस करूंगी, तो इंपॉर्टेंट क्लास है। हाँ जी, सभी बने रहिए क्लास के अंदर। क्या है, how many letters are there in English alphabet between tenth letter from left and seventh letter from right. Tenth from left, ठीक है, और सेवंथ फ्रॉम राइट। कह रहे बीच में बताओ कितने, भाई दस लेटर तो ये हो गए सीधे सीधे और सात ही हो गए, कितने हो गए, सतारह। और टोटल कितने होते हैं, टोटल कितने लेटर्स हैं, ट्वेंटी सिक्स लेटर है। दैट मीन्स कि कितने बच गए आपके पास, नौ लेटर्स बच गए। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, बिल्कुल सिंपल था, बट ये भी रॉन्ग हो जाता है अगर माइंड में क्लिक ना करे तो। तो ध्यान रखना है, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन से नहीं माइनस करना। कुछ स्टूडेंट्स क्या आदत होती है, हाँ जी हर चीज को ट्वेंटी सेवन से माइनस करना, ट्वेंटी सेवन से नहीं माइनस करना। ये तो टेन इधर टेन पूरे के पूरे, ये भी सेवन पूरे के पूरे, तो टोटल कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स से माइनस करके आप आंसर क्या करोगे, नाइन आंसर करोगे। ओके यस, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कोडिंग डिकोडिंग का, क्या है, in a coding system apple is represented as Z K K O V. देखो एप्पल को क्या रिप्रेजेंट करा, Z K K O V, clear, yes. Then cow को क्या कहेंगे। अब देखो जैसे मैंने आपको जो कोड्स दिए हैं उसका रीजन क्या था कि आपको देखते ही क्लिक हो जाए माइंड के अंदर। अब देखो यहाँ से देखते ही पता चल रहा है A to Z, yes, Kanpur, Kanpur, law and order, eve, Clear? That means what? Opposite letters ले रहे हैं, तो यहाँ पे भी हम अपोजिट कर देंगे। सी का क्या था? Cracks, yes, law and order, don't worry, क्या आ गया? X L D, X L D. Okay, next देखिए, yes, next question, if cup is equal to 40 then kite is equal to what? अगर कप को 40 कहेंगे तो काइट को क्या बोलेंगे? सिंपल सा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नंबर्स और अल्फाबेट दोनों आपस में मिक्स हो गए, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि कप को उसने 14 क्यों कहा, कप को 14 क्यों कहा गया है कि क्वेश्चन के अंदर, reason being the position of C is equal to 3, U is 21 and this is 16, and if we will add all these values then this will become 40. Okay, तो लॉजिक मिल गया हमें। What is the logic? Means we will add all the number positions. Yes, clear? अब यहाँ पे सारे के सारे पोजीशन नंबर्स को मैंने ऐड कर दिया, मींस what, इसके अंदर भी हम वही करेंगे। क्या है? Kite. So you should know the position of each letter, 11, 9, 20 and 5. Clear? This is 20, 20, 40, 45. So answer will be 45. Done? Yes. Next देखिए, नेक्स्ट है how many letters are there in word creative which have as many letters between them in the word as in the alphabet. Means कि जो इंग्लिश अल्फाबेट है उसके अंदर जितने लेटर्स बीच में आते हैं, कह रहा है कि इसके अंदर भी इतने ही आने चाहिए, और ये काफी इंपॉर्टेंट टाइप है, बार बार एग्जाम में आ जाती है। ठीक है, अब इसको करेंगे कैसे? देयर आर टू वेज, दोनों के दोनों मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगी। क्रिएटिव, ठीक है, अब पहला तरीका क्या कहता है कि हाँ जी यहाँ से पढ़ना शुरू करो ए बी सी को बार बार, सी से शुरू किया मैंने, सी, सी के बाद हमारे पास में आ गया, हाँ जी सी, सी के बाद आ जाता है आपके पास में D E, C D E. Means जब मैं पढ़ने डायरेक्ट हम जब ए बी सी को रीड कर रहे हैं तो उस केस में अगर जो मेरा जो नंबर जो लेटर आ रहा है वही अगर मुझे लिखा हुआ मिल जाता है तो वो पेयर बन गया। ठीक है, तो C D E that means this is the pair. क्या पेयर बन गया मेरे पास? सी ई। ओके, फिर सी से आगे पढ़ो, C D E F G H I J, बस और नहीं बना। ठीक है, अब आर से शुरू हो जाओ, R S T U V W X नहीं है, E F G H I J K नहीं बना। ठीक है, यस, यहाँ पे आपके पास में A B C D E, that means कि ये एक पेयर बन गया। ओके, क्या बन गया आपके पास में? ए ई। अब ए से आगे चेक करते हैं, ये हो गया T U V, T U V, एक पेयर ये बन गया, मीन्स कि एक टी और वी का पेयर बन गया आपके पास में। आई जे के वी मीन्स और पेयर नहीं बन रहे। अब बैक से चेक करते हैं, बैक से चेक करेंगे तो E F G H I J K L नहीं मिला कोई भी, V W X Y Z A B नहीं मिला। एक बात और ध्यान रखनी है, यस, जब इसमें करोगे तो जेड जब आ जाता है तो दोबारा ए से शुरू कर लेना, okay. Yes, I J K L M N नहीं मिला, ठीक है, T U V W X नहीं मिला, ए बी सी डी नहीं मिला, ई एफ जी नहीं। दैट मीन्स कि टोटल कितने पेयर बन गए आपके पास में, थ्री है। सो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, थ्री। सो एक तो मेथड बेटा ये हो गया कि हाँ जी आप बार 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 ए बी सी रीड करे जाओ, रीड करे जाओ, ठीक है। दूसरा मेथड क्या बन जाता है कि हम इनकी पोजीशन लिख लेते हैं, ओके। और हमें पता है कि जो पोजीशन है हर एक लेटर की, C is at third position, yes this is at eighteenth, five one twenty nine twenty two and five. अब देखो इजीली, हाँ जी वन यहाँ पे अपने पास में देखिए अब थ्री और फोर, थ्री फाइव के बीच में क्या आता है, एक लेटर आ रहा है फोर थ्री फोर। जैसे मैंने देखा ये मेरे डायरेक्टली आ गया माइंड में, नंबर डायरेक्टली क्लिक करते, यस थ्री और फाइव ये दोनों पास पास है, कितने लेटर कितने अपने नंबर आते बीच में, सिर्फ एक आता है फोर, ठीक है। हाँ जी, अब इसी तरह से अगर मैं देखूं तो यहां से देखो वन और फाइव के बीच में थ्री, सीधी सी बात है, ठीक है। इसी तरह से अगर हम देखें तो यहां से देखो बीस इक्कीस बाईस, मीन्स आपको सारा एक एक करके बार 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 रिपीट करने की जरूरत नहीं है। तो कितने पेयर बन रहे हैं, yes there are total three pairs, so answer will be three. Done. Next देखते हैं, यस नेक्स्ट है how many such pair of letters are there in the word condition, each of which has as many letters between them in the word both forward and backward. देखो या तो क्वेश्चन में आपके पास में गिवन होता है फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड, और अगर नहीं गिवन होता तो बाय डिफॉल्ट हम क्या लेके चलते हैं कि हाँ जी फॉरवर्ड बैकवर्ड दोनों ही है, ठीक है। तो यहाँ पे मेंशन है बल्कि कि दोनों के फॉरवर्ड और बैकवर्ड आपको दोनों चेक करना है। अब देखो एक तो तरीका यही हो गया कंडीशन, क्या करोगे, सी से सुनना शुरू कर दो, C D E F G H I J K, ठीक है ना। तो यहाँ से अपने पास में हो गया हमारे पास सी आई हो गया, ठीक है। फिर ओ से शुरू करो, O P Q R S T U V N O P Q R S, तो इस तरह से हमें बार बार रिपीट करना पड़ेगा। डायरेक्ट लो ना आप, देखो डायरेक्ट करते कैसे करेंगे हम, सीधा इनकी नंबरिंग लिख लो, ये हो गया three, yes, D fourth, I ninth, T twenty, I ninth, O tenth and ये हो गया फोर्टीन।
ओके, यस, क्लियर है बेटा? यस, हाँ जी, ये ओ फिफ्टींथ पे आएगा ना बेटा, गलती से लिख दिया मैंने। Yes, this will be at fifteenth. ये ज्योति अभी तो करा था, किसने पे आएगा आपके पास में? फिफ्टींथ पे आएगा। क्लियर? अब देखो यहाँ से आप डायरेक्टली देख सकते हो, जैसे मैंने देखा हाँ जी फोर्टीन फिफ्टीन साथ आ गए, पूरा पेयर बन गया। हाँ जी फोर्टीन फिफ्टीन, यहाँ से भी फोर्टीन फिफ्टीन मुझे साथ में मिल गई, एक पेयर और बन गया, मीन्स कि एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया। डन। अब और देखो कि हाँ जी नियर बाई नंबर्स कौन से आ रहे हैं आपके पास में। अब यहाँ से थ्री और नाइन के बीच में कितने आने चाहिए? फाइव। फाइव देखो फाइव है, one two three four five, that means कि एक पेयर ये बन गया। सिंपल। तो कितने पेयर बन रहे हैं आपके पास में? थ्री पेयर्स बन गए। पॉइंट इज क्लियर? कोई डाउट इसके अंदर? तो अगर हम नंबर मेंशन करके उसकी पोजीशन मेंशन करके करते तो इस तरह के क्वेश्चंस जल्दी हो जाते हैं, ठीक है। पर अगर आप लोगों को एबीसी करके ऐसे रिपीट करने से इजी लगता है तो आप वैसे कर सकते हो, वैसे ये इजी मेथड है बेटा, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट देखिए क्या है, which letter in the word writing occupy same position as it does in the English alphabet. English alphabet के अंदर जो पोजीशन कह रहे वही आनी चाहिए। क्या है? राइटिंग। हाँ जी, अब हमारे पास में यहाँ पे अगर मैं पोजीशन देखूँ तो क्या है, one two three four five six and seven. अब देखो डब्ल्यू फर्स्ट पोजीशन पे आता है, नहीं आता है, ट्वेंटी थर्ड पे आता है, आर एटीन्थ पोजीशन पे आता है, ये तो सेकंड है, बट हमें पता है कि जी सेवन्थ पोजीशन पे आता है और यहाँ पे भी क्या आ रही है, उसकी पोजीशन यही आ रही है। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, जी आ जाएगा। क्लियर? यस। तो आई होप अल्फाबेट के ऊपर मैंने जो आप लोगों को क्वेश्चंस करवाए हैं ये आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, हेल्पफुल रहेंगे। अगर कोई डाउट आ रहा हो in that case you can comment in the comment section. Clear? Okay. तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर करेंगे। अगर आपको लगा है कि वीडियो कहीं ना कहीं हेल्पफुल है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। ओके, हाँ जी, इसके अलावा सी सेट के बेटा माइक्रो कोर्सेज अवेलेबल है। अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर माइक्रो कोर्स की जरूरत है तो आप वो ले सकते हो, ठीक है। लॉजिकल रीजनिंग हो गया, आपके पास इंग्लिश है, आपके पास में क्वांट है, किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप वो ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। इसके अलावा अगर आपको पूरा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की जरूरत है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आप ले सकते हो, लॉजिकल रीजनिंग की रिक्वायरमेंट है वो ले सकते हो, इंग्लिश की रिक्वायरमेंट आप वो ले सकते हो, क्योंकि अभी आपके पास काफ़ी टाइम है। अगर डेली आप वन वन आवर भी लगाते हो तो उस केस के अंदर भी आपका ईजिली सी सेट प्रिपेयर हो जाएगा। ओके, और अभी एग्जाम के अंदर टाइम है तो अभी आप आराम से प्रिपेयर कर सकते हो। बाद में क्या हो जाता है, जीएस का बर्डन ज़्यादा माइंड में आ जाता है, तो इसलिए अभी धीरे धीरे से सी सेट के लिए प्रिपेयर करते रहो। ओके, सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।